Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. तो आज हम आपको Ganga Forgings के बारे में Share Analysis बताने वाले हैं और साथ ही में आपको ये भी बताएंगे कि आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में हिट the bell icon. सबसे पहले हम आपको कंपनी के बारे में बताएंगे कि कंपनी काम क्या करती है, उसके कॉम्पिटिटर्स कौन-कौन हैं, शेयर प्राइस चार्ट बताएंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न बताएंगे एंड क्वार्टरली रिजल्ट का एनालिसिस करेंगे। लाइक क्वार्टरली वाइज कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है और पहले के ईयर्स में कंपनी ने कैसा परफॉर्म किया है। So let's begin. Ganga Forging Limited ये एक मैन्युफैक्चरर है, किसकी? ये supplier of iron and steel forgings बनाते हैं। तो ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है और वही चीज़ को सप्लाई करती है, आयरन और स्टील फॉर्जिंग्स, ओके, मतलब पार्ट्स उनके। मार्केट कैप की बात करेंगे तो अठहत्तर पॉइंट नौ करोड़ का इसका मार्केट कैप है। तो ये कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसका आप स्टॉक प्राइस टू अर्निंग देखेंगे तो छह सौ सात है और इंडस्ट्री का प्राइस टू अर्निंग है बीस पॉइंट चार। तो इंडस्ट्री के कंपैरिजन में अगर आप देखेंगे तो काफ़ी महंगे प्राइस पे अभी भी आपको ये काफ़ी महंगे प्राइस पे ये शेयर मिल रहा है। मतलब इसकी जितनी अर्निंग है, ये जितना अर्न कर रही है उसके हिसाब से अगर कंपनी का वैल्यूएशन देखें ना तो काफ़ी महंगे प्राइस पे इसका शेयर प्राइस ट्रेड हो रहा है। बुक वैल्यू है इसकी वन पॉइंट टू सिक्स और ये शेयर आपको सेवन पॉइंट फोर फाइव पे मिल रहा है। मतलब बुक वैल्यू के कंपैरिजन में भी आपको महंगे प्राइस पे मिल रहा है। डेट कंपनी का ज़्यादा नहीं है, एट पॉइंट थर्टी सेवन करोड़ का है तो ज़्यादा डेट नहीं है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो ठीक ठाक है, one point two eight percent है। प्लेज परसेंटेज यहाँ पर ज़ीरो है, मतलब प्रमोटर्स ने अपने एक भी परसेंट के स्टेक को प्लेज पे नहीं रखा है, तो ये काफ़ी बढ़िया बात है। रिटर्न्स भी कंपनी के अच्छे नहीं है, like four point three seven percent company का आर ओ सी है, मतलब कैपिटल पे इतना रिटर्न मिल रहा है, और इक्विटी पे one point zero eight percent का, मतलब कंपनी की जब प्रॉफिट ही इतनी बढ़िया नहीं है तो रिटर्न्स भी अच्छे नहीं होंगे। जब प्रॉफिट अच्छा होता है तो रिटर्न कंपनी अच्छा देती है, तो उसी तरह से ये चलता है। फाइनेंशियल ट्रेंड की अगर हम बात करेंगे तो दो हज़ार अठारह में कंपनी का रेवेन्यू था चौबीस करोड़ इक्यानवे लाख का। दो हज़ार उन्नीस में कंपनी का रेवेन्यू था अट्ठाईस करोड़ पाँच लाख का। दो हज़ार बीस में तेईस करोड़ छिहत्तर लाख एंड दो हज़ार इक्कीस में तेईस करोड़ आठ लाख।
तो कंपनी का रेवेन्यू, चलो छोटी सी कंपनी है, ठीक ठाक रेवेन्यू कर रही है, लेकिन यहाँ पर एक ग्रोथ दिखती है ना, वो इस कंपनी में नहीं दिखती है, बिल्कुल भी नहीं दिखती। क्योंकि अगर आप इसके पास्ट पास्ट ईयर्स में भी अगर आप देखेंगे कंपनी कितना रेवेन्यू करे, सोलह करोड़, सत्रह करोड़, सत्रह करोड़, अठारह करोड़, इतना ही रेवेन्यू कर रही है और अभी ये यहाँ पर इतना रेवेन्यू कर रही है, ज़्यादा कोई इंक्रीमेंट नहीं आया है। और सत्रह करोड़ पे भी कंपनी उस टाइम अड़तालीस लैक्स, पचास लैक्स, तीस लैक्स का प्रॉफिट अर्न करती थी और अभी यहाँ पर कंपनी चौबीस करोड़, अट्ठाईस करोड़ का रेवेन्यू करके भी कंपनी सिर्फ सैंतालीस लाख, बावन लाख, ग्यारह लाख का प्रॉफिट ही कर रही है। दो हज़ार बीस में कंपनी लॉस में थी, वो भी दो करोड़ बारह लाख के। मतलब कंपनी कंपनी जब लॉस में तो उसके नंबर्स करोड़ में आ जाते हैं, लेकिन जब प्रॉफिट में है तो यहाँ पर कंपनी के नंबर्स थोड़े करोड़ में तो चलो नहीं आ पाते हैं, लेकिन लैक्स में आते हैं, जबकि रेवेन्यू बढ़ने के बाद भी कंपनी इतना ही प्रॉफिट कर रही है। तो एक स्टैग्नेंट कंपनी का प्रॉफिट तो आप समझ लीजिए एक स्टैग्नेंट हो चुका है कि इतना ही कंपनी प्रॉफिट करेगी और रेवेन्यू में थोड़ा बहुत इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट होता है, वो भी ज़्यादा नहीं होता है और आजू बाजू ही घूमता रहता है। तो उस वजह से कंपनी कंपनी का ग्रोथ नहीं हो पा रहा, उस वजह से कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो ज़्यादा नहीं बढ़ पा रहा है। क्वार्टरली रिजल्ट अगर हम देखेंगे तो जून दो हज़ार बीस में कंपनी का जो सेल्स था वो थ्री करोड़ फाइव लाख का था, सितंबर में सेवन करोड़ फिफ्टीन लाख, दिसंबर में सिक्स करोड़ का था, जून दो हज़ार इक्कीस में फाइव करोड़ का था, सितंबर में सेवन करोड़ का था और दिसंबर में एट करोड़ का था। तो आप देख लीजिए यहाँ पर जून में कम, उस टाइम आप सबको पता है पैंडेमिक इश्यूज थे तो कंपनी का रेवेन्यू कम हुआ है, बाकी यहाँ पर इतना कंपनी रेवेन्यू कर रही है। प्रॉफिट्स अगर आप देखेंगे तो नेट प्रॉफिट देखेंगे टेन लाख का था, सितंबर में सिक्सटीन लाख का था, then दिसंबर में सेवन लाख का लॉस हो गया यहाँ पर। जून में यहाँ पर थर्टी सेवन लाख का था, सितंबर में एटी नाइन लाख का था और दिसंबर में सिक्सटी सिक्स लाख का था। तो ये वाला जो क्वार्टर है, अभी वाले जो क्वार्टर्स है like two thousand twenty one to twenty two के पीरियड में, तो अभी कंपनी ने थोड़ा अच्छा परफॉर्म किया है और कंपनी का प्रॉफिट अच्छा आया है। बाकी रेस्ट ऑफ the years में कंपनी मतलब अच्छा ठीक ठाक परफॉर्म करती थी और वही सेम प्रॉफिट बार बार लेके आती थी। तो अभी यहाँ पर थोड़ा सा एक अच्छा खासा पॉजिटिविटी दिखा है इसके फाइनेंशियल्स में कि कंपनी का जो प्रॉफिट है वो बढ़ने लगा है। क्यों? क्योंकि उसका रीज़न है अदर इनकम। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर पहले इतनी नहीं हुआ करती थी, लेकिन अभी वो twenty seven lakh, forty eight lakh, अभी वो थोड़ी थोड़ी हो रही है। That's the reason यहाँ पर कंपनी का नेट प्रॉफिट अच्छा हुआ है, क्योंकि रेवेन्यू में तो इतना कोई इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट है नहीं, वही पहले जैसा ही रेवेन्यू है, लेकिन नेट यहाँ पर अदर इनकम में थोड़ा बढ़ावा आने लगा है, इंक्रीमेंट होने लगा है, उस वजह से यहाँ पर कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ा है। ऑल्दो अगर हम देखेंगे तो कंपनी यहाँ पर करोड़ से ऊपर के प्रॉफिट करने अभी लगी है।
प्रमोटर होल्डिंग देखेंगे तो sixty seven point six three percent promoters के पास है। Mutual fund, domestic investors, foreign investors इसमें नहीं है, मतलब जो बड़े इन्वेस्टर्स है वो इस कंपनी में नहीं है। रिटेल एंड अदर्स देखेंगे तो thirty two point thirty seven percent यहाँ पर रिटेलर्स के पास भी है। तो ये काफ़ी I mean ठीक ठाक है, but share holding pattern company की ठीक ठाक है क्योंकि प्रमोटर्स अच्छे खासे हैं, अपनी खुद की कंपनी में इतने है। कॉम्पिटिटर्स अगर हम देखेंगे तो सोना बी एल डब्ल्यू प्रिसीशन है, जो आप सबको पता होगा। सोना बी एल डब्ल्यू इसका I P O आया था जो ठीक ठाक था, लेकिन उसके बाद जो कंपनी ने ग्रोथ दिखाई, I mean company के ग्रोथ भी अच्छी खासी दिख रही है और शेयर प्राइस भी काफ़ी अच्छा खासा भागा था। बहुत सारे लोगों ने उसमें मुनाफा कमाया है और बहुत सारों ने अभी भी होल्ड करके रखा है क्योंकि बहुत ही अच्छा खासा तगड़ा शेयर ये है और फर्स्ट नंबर पे है हाल फिलहाल। Then Bharat Forge, A I A engineering, Mahindra C I E, Ramkrishna forging, P T C industry, electro का Electrocast and Ganga forging. अगर सब में से अगर हम देखेंगे तो सबसे छोटी कंपनी यही है, seventy eight crore ninety four crore I mean seventy eight point ninety four crore की ये इसका मार्केट कैप है। अगर आप देखेंगे इसकी सेल्स देखेंगे आठ करोड़ बारह लाख की है, जहाँ पर बाकी सबकी सेल्स तो काफ़ी ठीक है, अच्छी खासी है और अच्छी खासी चल रही है। प्रॉफिट अगर आप देखेंगे तो छियासठ लाख का है। सोना बी एल डब्ल्यू में कैसा है देखो आप, चार सौ उनतालीस करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू और प्रॉफिट भी आप देखिए काफ़ी बढ़िया है, छिहत्तर करोड़ का है। उसके सामने भारत फोर्ज भी है, वो थोड़ी थोड़ी छोटी कंपनी उससे थोड़ी सी, उसका भी अच्छा खासा नाम है, two thousand three hundred ninety four crore का I mean ninety four crore का सेल्स है, चार सौ इक्कीस करोड़ की कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी है। अच्छा खासा सेवन फोर्टी फाइव पे आपको ये शेयर मिल रहा है। ये काफ़ी अच्छे खासे और बड़े बड़े शेयर्स है, आप यहाँ पर आप देख सकते हो। और अगर आपको शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से अगर आपको देखना है ये शेयर को तो आप ये भी देख सकते हो। फाइव ईयर हाई है ट्वेंटी फाइव और करंटली सेवन पॉइंट फोर्टी five पे चल रहा है, three point twenty five percent आज के दिन डाउन था। और अगर आप इसका एक महीने का भी चार्ट देखते हैं तो ये तीस परसेंट गिरा है, मतलब एक पिछले एक महीने में काफ़ी अच्छा खासा ये शेयर आपको गिरा है। तेरह रुपये से ये सात रुपये तक आ गया, सेवन पॉइंट फोर्टी फाइव तक आ चुका है। तो आई I mean mean, ये शेयर में अगर आपको शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से निवेश करना है तो आप कर सकते हो, इसमें निवेश कर सकते हो, बट लॉन्ग टर्म के लिए मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करूंगी। I hope आपको Ganga Forgings के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like and share and subscribe our channel. Thank you.